चलिए देखते हैं IDI versus polytechnic में क्या differences होते हैं और ये आखिर में होते क्या हैं तो IDI का मतलब रहता industrial training institute यहाँ पर दो वर्ट पर focus करना industrial training यानि कि आपको factory वे काम करने के लिए training दी जाती है और ये एक technical course है technical course है तो इसमें आप ट्रेंट लेवर बनते हो आप इस course को करने के बार इंजीनिया नहीं लेवर बनते हो और ये training लेवर बनते हो उसके बाद ये को से दो वर्ट करेता है और 10th और 12th के बाद लोग करते हैं जिसकी eligibility ट्रेंट पास होना चाहिए और आपके math, science English में अच्छे math होना चाहिए और कुछ form में college में इंट्रेंस एक्राम में दुरूबी आपका education होता है वहीं पर देखते हैं polytechnic में को अगर आप खोड़ते हैं तो poly plus technique में तोटता है वहीं का मतलब है कि आपको मल्टीबल टेक्निक स्काई जाते हैं यहां पर और यह है diploma course है अगर आप polytechnic करते हो तो आप junior engineer बनते हो और यादि आप BDAC करते हो तो आप engineer बनते हो यह है डिफ्रेंस आपको त्यान में अपना करते हैं करते हैं